नमस्कार, एक बार पुनः स्वागत और अभिनंदन आपके अपने चैनल Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला इमला की एक नई श्रृंखला के साथ आपका स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आज हम लोग एक पौराणिक कथा को इमला के रूप में लिखेंगे, जिसमें आपको ये वर्णित है कि कुंभ मेला क्यों लगता है। इस कथा के माध्यम से ज्ञानार्जन के साथ साथ लिखने का अभ्यास भी हम करते हुए चलेंगे। और इस वीडियो से जुड़ने से पहले मेरी जितनी भी वीडियोस मेरे चैनल में उपलब्ध हैं, आपको प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पर Hindi Vyakaran के रूप में मिलेगा। मैंने एक एक मात्राओं को बहुत बारीकी से समझाया है। इमला के जितने वीडियोस मिलेंगे, पहले वाले जितने वीडियोस में मैंने बहुत अच्छे से बताया कि इमला लिखा कैसे जाए। मैं इमला का तरीका आपको बताया है मैंने उसमें, और उस तरीके को अगर आप जान जाएंगे, फिर यहाँ जब जुड़ेंगे तो इमला लिखना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो चलिए लिखते हैं। श्रीमद् भागवत, श्रीमद् भागवत महापुराण, श्रीमद् भागवत। गिनती विधि का आप प्रयोग करते हुए चलेंगे, जैसे श्री लिख देंगे, उंगली नीचे, म लिख देंगे, फिर द लिख देंगे, फिर भागवत, इस तरीके से क्रमागत तरीके से आप लिखते चलेंगे। बहुत आसान से, बहुत आसान विधि से आप बड़े से बड़े शब्द लिख लेंगे। श्रीमद् भागवत महापुराण में समुद्र मंथन, समुद्र मंथन की कथा वर्णित है, वर्णित है। अब जब आधा रा आता है तो मैंने पहले ही आपको बताया है कि वहाँ उड़ंती रा लगेगा। उड़ंती रा जिधर लगता है और उसके पहले वाला जो अक्षर होता है उसके बीच में पढ़ा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। श्रीमद् भागवत महापुराण में समुद्र मंथन की कथा वर्णित है। सतयुग में सतयुग में सतयुग में देवताओं, सतयुग में देवताओं एवं एवं दानवों ने, सतयुग में देवताओं एवं दानवों ने समुद्र को मथा था, समुद्र को मथा था। उनसे उनसे चौदह चौदह रत्न निकले थे। उनसे चौदह, ये ध्यान रखिए कि हम लोग गलत बोलते हैं तो लिखते भी गलत हैं। चौदह और ह, चौदह रत्न निकले थे।
उनमें उनमें स्वर्ण कलश, उनमें स्वर्ण कलश हाथ में, उनमें स्वर्ण कलश हाथ में धारण किए, उनमें स्वर्ण कलश हाथ में धारण किए धनवंतरी धनवंतरी धन के रूप में उत उत्पन्न हुए थे। अब जो आधा अक्षर होता है उसमें कम समय लगता है और जब हम बोलते हैं तो श्वास अंदर की तरफ जाता है, पेट हल्का सा अंदर की तरफ आएगा। और बहुत अच्छा एक वीडियो मैंने आधा अक्षरों वाला दिया है, उसमें जाइए तो जो आधे अक्षर की गलती हम बार बार करते हैं वो कभी नहीं होगा। एक बार पुनः मिलान करें कि श्रीमद् भागवत महापुराण में समुद्र मंथन की कथा वर्णित है। सतयुग में देवताओं एवं दानवों ने समुद्र को मथा था। उनसे चौदह उनसे चौदह रत्न निकले थे। उनमें स्वर्ण कलश, उनमें स्वर्ण कलश हाथ में धारण किए धनवंतरी धन के रूप में उत्पन्न हुए थे। उस उस स्वर्ण कलश में, उस स्वर्ण स्वर्ण कलश में अमृत था, अमृत था। श्री विष्णु श्री विष्णु की आज्ञा से, श्री विष्णु की आज्ञा से उनका वाहन उनका वाहन गरुण, उनका वाहन गरुण उस अमृत कलश को, उस अमृत कलश को हर कर ले गया, हर कर ले गया। दानवों ने दानवों ने, दानवों दानवों ने अमृत प्राप्त करने के लिए, अमृत प्राप्त करने के लिए उसके पीछे दौड़े। अमृत प्राप्त करने के लिए उसके पीछे दौड़े। दानवों दानवों को लौटाने के लिए, दानवों को लौटाने के लिए, लौटाने के लिए गरुड़ ने चार स्थान पर, गरुड़ ने चार स्थान पर उनसे युद्ध युद्ध किया। उस युद्ध में, उस युद्ध में हाथ में धारण किया हुआ, उस युद्ध में हाथ में धारण किया हुआ उस अमृत कलश के, उस अमृत कलश के, उस अमृत कलश के कुछ अमृत जल, कुछ अमृत जल की कुछ बूंदें, कुछ बूंदें चार स्थान पर गिर गई। एक बार पुनः मिलान करें। उस स्वर्ण कलश में अमृत था। श्री विष्णु की आज्ञा से उनका वाहन गरुड़ उस अमृत कलश को हर कर ले गया। दानवों ने अमृत प्राप्त करने के लिए उसके पीछे दौड़े। दानवों को लौटाने के लिए गरुड़ ने चार स्थान पर उनसे युद्ध किया। उस युद्ध में हाथ में धारण किया हुआ अमृत कलश के, अमृत कलश के कुछ अमृत जल की कुछ बूंदें चारों स्थान पर गिर गईं। अतः उन चारों स्थानों में, अतः उन चारों स्थानों में अमृत प्राप्त करने के लिए, अतः उन चारों स्थानों में अमृत प्राप्त करने के लिए कुंभ मेला का आयोजन किया जाता है। अब ध्यान क्या रखना है कि जहाँ पर जो मात्रा निकल रही है, जैसे हमने बोला आपको चारों ओ, तो यहाँ ओ की मात्रा है, ये ध्यान रखना है। अब जहाँ स्थानों, तो ये ध्यान रखना है कि पहला जो अक्षर है वो आधा है। अब में माँ में एक ही मात्रा निकल रही, इसको आप ध्यान में रखते हुए चलेंगे। पुनः उसको मिलान करें। अब अतः उन चारों स्थानों में अमृत प्राप्त करने के लिए कुंभ मेला का आयोजन किया जाता है। हरिद्वार, प्रयाग, नासिक, उज्जैन, ये चार स्थान हैं।
हरिद्वार, प्रयाग, नासिक, उज्जैन ये चार स्थान हैं। प्रयागराज में त्रिवेणी के तट पर, प्रयागराज में त्रिवेणी के तट पर लोग लोग माघ के महीने, लोग माघ के महीने के मकर संक्रांति मकर संक्रांति में, मकर संक्रांति में एक एक माह का कल्पवास करते हैं। एक मास का कल्पवास करते हैं। यद्यपि कल्पवास के लिए, यद्यपि कल्पवास के लिए लोग प्रतिवर्ष आते हैं। यद्यपि कल्पवास के लिए, यद्यपि कल्पवास के लिए लोग प्रतिवर्ष आते हैं, फिर भी प्रत्येक, फिर भी प्रत्येक बारह वर्षों के पश्चात, फिर भी प्रत्येक बारह वर्षों के पश्चात, फिर भी प्रत्येक बारह वर्षों के पश्चात कुंभ पर्व और कुंभ पर्व और प्रति छह वर्ष पर, प्रति छह वर्ष पर अर्ध कुंभ का पर्व, अर्ध कुंभ का पर्व इस नाम से प्रसिद्ध, इस नाम से प्रसिद्ध कुंभ मेला लगता है। पुनः एक बार मिलान करें। प्रयागराज में त्रिवेणी के तट पर लोग माघ के महीने में मकर संक्रांति में एक मास का कल्पवास करते हैं। यद्यपि यद्यपि कल्पवास के लिए लोग प्रतिवर्ष आते हैं, फिर भी प्रत्येक बारह वर्षों के पश्चात, प्रत्येक बारह वर्षों के पश्चात कुंभ पर्व और प्रति छह वर्ष पर अर्ध कुंभ का पर्व इस नाम से प्रसिद्ध कुंभ मेला लगता है। तो आशा करती हूँ कि आप लोगों ने आ, सही लिखा होगा। यहाँ पूरी कथा मैं लिख दे रही हूँ, इसमें आप मिलान करिए और जहाँ आपने गलती किया है दस दस बार उसको दोहराने का प्रयास करिए और उन वीडियोस को ज़रूर देखिए जिसमें आपको इस वीडियो में हेल्प मिलेगी। धन्यवाद।